नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 15 नवंबर की shift 2 का पेपर, ठीक है। ये फिफ्थ नंबर सेट है, यानी कि चार सेट कंप्लीट हो चुके हैं, उनको भी जाकर देख लेना, जरूर आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। कह रहा है चौदह पुरुष किसी कार्य को छह दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि बीस महिलाएं उसी कार्य को आठ दिनों में पूरा कर सकती हैं। सात पुरुष कार्य करना आरंभ करते हैं और तीन दिन तक कार्य करने के बाद उन सभी ने कार्य करना बंद कर दिया। शेष कार्य पूरा करने के लिए कितनी महिलाओं को कार्य पर लगा लगाया जाना चाहिए यदि इसे छह दिनों में पूरा करना है। तो देखो, चौदह पुरुष का अगर छह दिन का काम अगर हम देखते हैं तो वो बीस महिलाओं के आठ दिन के काम के बराबर है। यानी कि अगर इसका हम सोल्यूशन करते हैं तो इफिशियंसी हमें मिल जाएगी। यहाँ से करेंगे तो दो चौकू आठ हो गया, दो तिया छः हो गया, दो दूनी चार हो गया, इधर करेंगे दो सत्ते चौदह, यानी कि चालीस बटे में इक्कीस। यानी कि अगर हम टोटल वर्क लिखें, टोटल वर्क यहाँ से लिखते हैं तो ये हो जाएगा चालीस की इफिशियंसी से चौदह पुरुष ने काम किया और छह दिनों तक, ये हो गया हमारा टोटल काम। अब कह रहा है सात पुरुष कार्य करना स्टार्ट करते हैं, सात पुरुष ने स्टार्ट किया, एफिशिएंसी चालीस और तीन दिनों तक काम किया, यानी कि सात या इक्कीस चौक चौरासी, यानी कि आठ सौ चालीस काम इन्होंने कर लिया। कह रहा था करने के बाद उन सभी ने कार्य करना बंद कर दिया। शेष कार्य को पूरा करने के लिए कितनी महिलाएं, यानी कि यहां से पहले करेंगे चौदह चौकू छप्पन, यानी कि पांच सौ साठ गुणे में छह, यानी कि जीरो छह रंग छत्तीस, हासिल लगा तीन, छह पंजे तीस और तीन तैतीस, इसमें से आठ सौ चालीस काम हो चुका है, यानी कि जीरो छह से चार गया दो और तेरह से आठ गया पांच, यानी कि पच्चीस बीस काम ये हमारा रिमेनिंग वर्क बचा हुआ है। इसको हमें छह दिनों में फिनिश करना है, यानी कि महिलाएं काम करेंगी और कितने के इफिशियंसी से काम करेंगी, इक्कीस के इफिशियंसी से छह दिन काम करेंगी, तो ये कितनी महिलाओं द्वारा काम करेगा, यानी कि एम का मान निकालना। तो इक्कीस एकम इक्कीस, चार बचा इक्कीस दूनी बयालीस, यानी कि एम बराबर क्या आ गया ट्वेंटी आंसर। अगला सवाल, एक वस्तु बेचकर एक दुकानदार इसके विक्रय मूल्य का तीस परसेंट लाभ कमाता है, उसका लाभ परसेंटेज बताइए। देखो विक्रय मूल्य का तीस परसेंट यानी कि तीस परसेंट लिखें तो तीन बटे में दस, यानी कि ये हमारा प्रॉफिट हो गया, ठीक है, ये हमारा सेलिंग प्राइस हो गया। अब एक चीज बताओ, अगर हम सीपी निकालें तो ये तो हमारा सेलिंग प्राइस है, तो सेलिंग प्राइस से अगर तीन माइनस कर दें तो सात आ जाएगा, यानी कि तीन का प्रॉफिट किस पर हुआ, सात पर, गुणे में सौ कर देंगे, यानी कि सात चौक अट्ठाईस, दो बच गया, सात दूनी चौदह हो जाएगा, छह बच गया, बटे में सात परसेंट आंसर। अगला सवाल।
एक अर्ध गोलाकार कटोरा इस्पात से बना है जिसकी मोटाई इतनी सेंटीमीटर है, कटोरे की आंतरिक त्रिज्या इतनी है, कटोरे को बनाने में उपयुक्त इस्पात का आयतन ज्ञात बताइए। देखो अब यहाँ पर क्या है, जैसे इस तरीके से कटोरा कुछ बना होगा, ठीक है, अगर यहाँ से देखें तो ये तीन है, इसकी मोटाई दो है, यानी कि कैपिटल आर कितनी हो गई, पांच हो गई, स्मॉल are कितनी हो गई, तीन हो गई, यानी कि यही हमें बताना था इस्पात का आयतन, यानी कि पूरे के गोले के आयतन से अंदर के निकाल देते हैं तो आंसर आ जाएगा, यानी कि दो बटे में तीन, क्योंकि अर्ध गोला था, पाई का पाई रहने दो, आर क्यूब यानी कि पांच की पावर तीन माइनस तीन की पावर तीन हो जाएगा, तो यहाँ पर दो बटे में तीन, बाईस बटे में सात, एक सौ पच्चीस माइनस तीन तरका नौ तिया सत्ताईस हो गया, तो पंद्रह से सात गया तो आठ बच गया, ठीक है, और ग्यारह से दो गया तो नौ बच गया, तो दो गुणे में बाईस बटे में इक्कीस हो गया। अब देखो पूरा गुणा भाग करोगे उससे अच्छा सिंपल सा एक तरीका कर लो, क्या इक्कीस से ये बाईस को काट लो, दो अट्ठे सोलह हो गया, दोनों में अठारह एक, एक उन्नीस, एक सौ छियानवे से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, तो ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, आंसर लगा दो। बाकी अगर आपको संतुष्टि करनी तो पूरा गुणा करके कर लो भाई, और इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, यानी कि इसको लिख लो ग्यारह गुणे में तो, यानी कि दो दूनी चार हो गया, चार अट्ठे बत्तीस और चार नेम छत्तीस और तीन हो गया उनतालीस गुणे में ग्यारह हो गया, यानी कि इधर लिखेंगे तो दो नौ दो ग्यारह हो गया, नौ तीन बारह एक तेरह हो गया, तीन एक चार हो गया, बटे में इक्कीस हो गया, इक्कीस दूनी बयालीस करेंगे एक बच गया, अब भाग तो जाना नहीं है, यानी कि टू जीरो मिल गया तब भी आंसर आ गया, ठीक है। अगला सवाल, एक आदमी अपनी 25% धनराशि गुम कर देता है, शेष धनराशि 60% खर्च करने के बाद उसके पास 360 बच जाते हैं, तो उसके पास धनराशि थी 60 बच गए, यानी कि 40, 25 गुम कर दिया 75 हो गया, चार नेम 36 हो गया, 15 छक्का 90, 15 पना 75, यानी कि 12 कहीं लिखा है, आंसर लगा दो। बस आपको जीरो पे ध्यान नहीं देना क्योंकि ऑप्शन चाहता ही नहीं कि आप जीरो पर काम करें भाई, कुछ राशि रही होगी, 25% कम कर दिया तो 75% बच गया, और इधर कर देंगे 60% कम तो 40% बच गया, इसी का मान दिया गया था 360। अगला सवाल, एक्स का मान बताना था, औसत क्या था 11 था, या तो जोड़कर सबको कर लो, या तो आप डेविएशन मेथड से करना चाहते हो उससे भी कर लो। भाई सबके पास 11 11 होना चाहिए तभी तो एवरेज 11 आएगा। इनके पास तीन कम हो गया, इनके पास पाँच कम, इनके पास तीन ज़्यादा हो गया, इनके पास सात चार ग्यारह चार कम हो गया, यानी कि आप तीन से तीन कैंसिल आउट, पाँच चार नौ की कमी पड़ गई, तो इसी को कम लाना पड़ेगा, तो ग्यारह तो लाया ही लाया, लेकिन नौ भरपाई करनी पड़ी, यानी कि ये कितना नंबर रहा होगा, बीस रहा होगा। अगला सवाल, एक पुलिसकर्मी एक चोर का पीछा करता है, पुलिसकर्मी और चोर की चाल क्रमशः इतनी और इतनी है। यदि पुलिसकर्मी छह मिनट देरी से पीछा करना शुरू करता तो वह कितनी दूरी तक दौड़ने के बाद चोर को पकड़ लेता। अब यहाँ पर एक चीज सोचो कि यहाँ से कुछ डिस्टेंस उसने कवर कर ली, किसने, चोर ने। छह मिनट जो पहले दौड़ गया, क्योंकि पुलिस वाला छह मिनट देरी से भागा। छह मिनट का मतलब है साठ से भाग कर लेंगे घंटे में, और चोर की चाल कितनी थी, इतनी थी, यानी कि सात बटे दस आ गया क्या किलोमीटर, यानी कि इतना आगे वो निकल चुका है कौन, चोर। अब एक चीज बताओ, मान लो कहीं पर यहाँ पर पकड़ा जा रहा चोर, तो यहाँ से यहाँ आने में पुलिस वाले को जो टाइम लग रहा है, चोर को यहाँ से आने में जो टाइम लग रहा है, वो टाइम कांस्टेंट हो गया, बिल्कुल हो गया। यानी कि स्पीड में रेशियो आठ और सात का है, तो एक चीज बताओ डिस्टेंस में रेशियो क्या हो जाएगा, आठ और सात का हो जाएगा। इनका डिफरेंस डिस्टेंस में एक, एक बराबर में सात बटे में दस, हमें पुलिस वाले का निकालना था तो यहाँ पर आठ बराबर निकाल लेते हैं, तो सात बटे में दस गुणे में आठ हो गया, यानी कि आठ सत्ते छप्पन, फाइव पॉइंट सिक्स आंसर आ गया। ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाना था इसमें। अगला सवाल, एक सभा में 350 स्काउट्स को दूध परोसा गया, उनमें से प्रत्येक को 10 सेंटीमीटर आधार त्रिज्या और 15 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलनाकार गिलास में दूध दिया गया। यदि दाता ने 50 रुपए प्रति लीटर की दर से दूध खरीदा तो कितनी राशि खर्च की गई? तो सबसे पहले अगर एक का देखें तो वॉल्यूम कितना आ जाएगा एक स्काउट्स का, यानी कि एक पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि वो क्या था बेलनाकार, बाईस बटे में सात, आर का मान हो गया दस गुणे में दस, एच का मान हो गया पंद्रह। ऐसे कितने थे, साढ़े तीन सौ थे। ठीक है, तो यहाँ से सात पंजे पैंतीस हो गया, बाईस पंजे एक सौ दस हो गया, गुणे में दस गुणे में दस गुणे में पंद्रह हो गया, यानी कि करेंगे तो one six five triple zero आ गया। अब यहाँ से पचास रुपए लीटर की दर से, तो पचास का गुणा करेंगे तो एक दो तीन चार पचम पच्चीस हो गया, सोलह पंजे अस्सी हो तो बयासी आ गया। अब यहाँ पर आपको घबराना नहीं है, देखो हमने क्या किया, यहाँ पर लीटर था, यहाँ पर सेंटीमीटर था, चेंज करना पड़ता, लेकिन ऑप्शन नहीं चाह रहा था ना चेंज करना, इसलिए हमने उसको चेंज नहीं किया। ठीक है, चलो फिर अगला सवाल, एक घनाव के आयतन में कुल प्रतिशत परिवर्तन ज्ञात कीजिए यदि इसकी लंबाई और चौड़ाई में क्रमशः इतने और इतने की कमी की जाती है, जबकि ऊंचाई में इतने की वृद्धि की जाती है। अब यहाँ पर देखो 10% की कमी की गई, यानी कि 10 से 9 हो गया, 20% का मतलब हो गया एक बटे में पाँच, तो 5 से 4 हो गया, 30% का मतलब तीन बटे में दस, वृद्धि हो गई यानी कि 10 से 13 हो गया। इधर अगर हम देखेंगे तो ये काट देंगे तो दो दूनी चार, दो पंजे दस हो गया, इधर करेंगे दो पंजे दस हो गया, तो इधर हो गया 125, इधर हो गया 117, यानी कि यहाँ पर कितना परिवर्तन हुआ आठ का, किससे 125 से गुणा कर देंगे 100, तो 25 पंजे 125, 25 चौकू 100, तो आठ चौक बत्तीस बटे में पाँच हो गया। इधर करेंगे पाँच छक्का तीस, पाँच चौको बीस, यानी कि 6.4% का परिवर्तन हुआ। अगला सवाल, चार अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? देखो अभाज्य संख्या सभी को पता है कि उसके अगर फैक्टर किए जाए, एक वो खुद और एक से डिवाइड होती है।
अब जैसे मान लो किसी भी अभाज्य संख्या का अगर जैसे हमें निकालना है, ये सारे 1000 के पास लिखे तो जो भी नंबर लिखे, जैसे 1007 ले लो। अब इससे पहले देखेंगे ये किसके रूट के पास आ रहा है, यानी कि 31 का अगर स्क्वायर करते तो 961 हो रहा है। अब 961 तो यहाँ पर देखो 1000 के पास है, 32 करोगे तो 1024 ज्यादा हो जाएगा। अब 31 से छोटे जितने भी प्राइम नंबर होंगे सबको हमें लिखना पड़ेगा, जैसे 2 हो गया, 3 हो गया, 7 हो गया, 5 हो गया, और इधर 11 हो जाएगा, 13 हो जाएगा, इस तरीके से सभी लिखने पड़ेंगे। अब इन नंबरों से चेक करना पड़ेगा ये सारे नंबर, यानी कि जो चार दिए गए, जो भी डिविजिबल होगा वो प्राइम नंबर नहीं होगा, और जो डिविजिबल नहीं होगा वही हमारा प्राइम नंबर होगा। तो ये तो देखो एक फेवरेट नंबर है एसएससी का, 7 गुणे में 11 गुणे में 13 हो गया। ये फैक्टर होते हैं भाई किसके, 1001 के। इस पर एसएससी में बहुत सवाल पूछे गए। अब यहाँ पर ये दूसरा नंबर आता है, ये दिया गया था 19 गुणे में उन्नीस पना पचानवे और उन्नीस तिया सत्तावन हो गया। यहाँ पर करेंगे तो सत्रह पना पचासी और सत्रह ने में एक सौ तिरपन। ये नंबर था, ये किसी से भी हमारा डिविजिबल नहीं था, यानी कि आंसर हमारा ये हो गया। अब इसमें ऐसा कुछ नहीं कि मैंने ये कर दिया वो कर दिया, ऐसा करना पड़ा नहीं करना पड़ा। भाई देखो, आपको ये सारे नंबर यहाँ पर लिखने पड़ेंगे, आपको सभी से धीरे धीरे करके चेक करना पड़ेगा। जो जितनी जल्दी चेक करके देख लेगा उतनी जल्दी आंसर मिल जाएगा, और जो नहीं कर पाएगा जल्दी उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, आंसर तो आ ही जाना है क्योंकि प्रोसेस यही है, इसी से आपको जाना पड़ेगा। ठीक है, चलो फिर अगला सवाल करते हैं। एक व्यक्ति ने साधारण ब्याज पर इतने का ऋण उतने ही वर्षों के लिए लिया जितनी ब्याज दर पर वह ऋण लिया गया। यदि उसने ऋण अवधि के अंत में ब्याज के रूप में इतने का भुगतान किया तो ब्याज की वार्षिक दर बतानी है। तो देखो 1200 का ऋण लिया, इंटू में आर इंटू में आर, क्योंकि रेट और टाइम उसने हमसे इक्वल बोल दिए हैं, तो यहाँ से जीरो से जीरो चला गया, बारह तिया छत्तीस हो गया, बचा बारह छंग बहत्तर, यानी कि आर बराबर क्या आ गया, छः परसेंट आ गया। टाइम भी दोनों सेम ही थे, यानी कि आंसर छः परसेंट। अगला सवाल, दस हजार की धनराशि पर दस परसेंट की दर से इतने वर्ष में प्राप्त छमाही रूप से चक्रवृद्धि किए जाने वाले चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच अंतर क्या होगा। अब यहाँ पर देखो करा था छमाही रूप से, यानी कि अल्टीमेटली छः छः महीने की तीन स्लैब बनेंगे, क्योंकि एक साल में छः छः महीने की दो और आधे साल में तो छह महीने का रहता ही रहता, तो टाइम अल्टीमेटली तीन वर्ष हो गया, रेट हमारी आधी हो जाएगी। अब हमें तीन साल का डिफरेंस का फार्मूला पता होना चाहिए था बस। तो तीन साल के डिफरेंस का फार्मूला होता है आर अपॉन में हंड्रेड की पावर टू और तीन सौ प्लस का आर.
और अपॉन में हो जाएगा हंड्रेड और बराबर में हो जाएगा डिफरेंस। ठीक है, तो राशि हमको दस हजार दे दी थी, रेट हमारी पाँच गुणे में पाँच हो गई, बटे में सौ गुणे में सौ हो गया, और इधर हो जाएगा तीन सौ पाँच बटे में सौ बराबर में डी हो गया। तो ये तो कैंसिल आउट हो गया यहाँ से, इधर करेंगे तो पाँच दूनी दस कर लेंगे, या तो ऐसे ही छोड़ दो इसको, पचम पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस तीन पचहत्तर, एक छिहत्तर बटे में सौ हो गया डिफरेंस, यानी कि डिफरेंस हमारा डी बराबर क्या आ गया सेवेंटी सिक्स पॉइंट टू फाइव। ठीक है, अगला सवाल, व्यापारी ए नगद खरीद के लिए अंकित मूल्य पर 25% की छूट प्रदान करता है। व्यापारी बी उसी वस्तु पर एक व्यापारी ए की वस्तु के बराबर ही मूल्य अंकित है पर 20% की व्यापारिक छूट और 4% की नगद छूट प्रदान करता है। यदि व्यापारी ए द्वारा दी गई छूट व्यापारी बी द्वारा दी गई छूट से इतना अधिक है तो वस्तु का अंकित मूल्य। भाई देखो वो क्या कर रहा था, 25% की इकलौती छूट दे रहा था, यहाँ पर 20 और 4 की छूट दे रहा था, हम एकल छूट निकाल लेते हैं इसकी, तो 20 गुणे में 4 बटे में 100 यानी कि 24 माइनस का 20 चौको 80 यानी कि 0.8 यानी कि 24 से एक गया तो 23, तेईस दशमलव दो। हमारे हिसाब से डिफरेंस कितना आया, 25 से पूरा हम क्या करते हैं 24 घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा 1 और पॉइंट पे 8 आ गया, यानी कि इसी 1.8 का मान दिया गया था 360। हमें अंकित मूल्य निकालना था, यानी कि सारा काम 100 पर हो रहा था, तो इधर करेंगे तो इधर 18 दूनी 36 यानी कि 200 गुना हो रहा था, इसका भी 200 गुना कर दो यानी कि 2 यानी कि 20,000 आंसर। अगला सवाल, अब ये तो आसान है, इसको करेंगे तो 0.2 हो गया, इसको भी कर लो तो पाँच दूनी दस हो गया, यानी कि ये पूरा सॉल्व करने पर 0.4 आ गया। इसको करेंगे चार तिया बारह यानी कि 0.3, ये भी माइनस 1.6 आ जाएगा इधर प्लस, यानी कि 1.9 माइनस का 0.4 तो 1.5 आंसर। अगला सवाल कह रहा है एक मीटर बीस सेंटीमीटर, तीन मीटर नब्बे सेंटीमीटर लंबाइयों को मापने के लिए पैमाने की अधिकतम लंबाई सेंटीमीटर में क्या है। तो देखो एक मीटर को 100 सेंटीमीटर हो गया, 20 जोड़ेंगे यानी कि 120 सेंटीमीटर आ गया। इधर भी करेंगे तो 300 प्लस का 90 हो गया, यानी कि 390 ये भी सेंटीमीटर हो गया। अब यहाँ पर देखो 5 से अगर डिवाइड करेंगे तो 120 में जाएगा ही नहीं इससे भाग, तो हटा दो। 45 से करेंगे तो 120 में ही कर लेते, तो इसमें तो मेरे हिसाब से नौ पन्ना पैंतालीस हो गया, नौ एकम नौ, नौ से तो पाँच में पैंतालीस हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस, यानी कि ये भी नहीं कटेगा, हटा दो। अब 10 से देखो क्या हो रहा है, कट तो जाएगा, लेकिन हमें क्या चाहिए, अधिकतम संभव लंबाई। तो अधिकतम लंबाई लंबाई क्या होगी, 30 से ये भी डिवाइड हो जाएगा, 30 से ये भी हो जाएगा, यानी कि एचसीएफ निकालना था कुल मिलाकर।
अब इसको देखो, अजय को दो विषय गणित और विज्ञान की परीक्षा में नौ अनुपात तेरह के अनुपात में अंक प्राप्त हुए हैं। यदि उसे विज्ञान में गणित से सोलह अंक अधिक प्राप्त हुए तो गणित में उसे कितने अंक प्राप्त हुए? अब देखो सोलह अंक अधिक प्राप्त हुए उसे विज्ञान में गणित से, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस चार हो गया, यही चार बराबर में तो सोलह दिया था, नौ बराबर निकालना था, तो ये क्या गुना, चार गुना, इसका भी चार गुना कर दो, तो आंसर क्या आ गया, थर्टी सिक्स। चलिए हमारी पंद्रह तारीख की शिफ्ट टू कंप्लीट हो गई, ठीक है। इसके ऊपर मत जाना है, ये यहाँ पर पंद्रह होना चाहिए था, बाई मिस्टेक से गलत हो गया। बाकी कोई भी सजेशन हो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।